परीक्षाओं को ऑनलाइन करवाने को लेकर युवा Congress और एनएसयूआई छह दिनों से उपायुक्त कार्यालय के बाहर धरने पर बैठी है। इनके समर्थन में Congress के बड़े नेता भी पहुँच रहे हैं। रविवार को शहरी Congress भी युवा Congress के समर्थन में धरने स्थल पर पहुँची और उनकी मांगों का समर्थन किया। शहरी Congress अध्यक्ष जितेंद्र चौधरी ने कहा कि एक तरफ़ सरकार ने पूरा साल छात्रों की ऑनलाइन पढ़ाई करवाई और अब ऑफलाइन परीक्षाएँ करवाकर छात्रों की जान को जोखिम में डाल रही है, जबकि अभी कोरोना का संक्रमण कम नहीं हुआ है और छात्रों को वैक्सीन भी नहीं लगाई गई है। ऐसे में परीक्षाएँ करवाना सही नहीं है। इनके खिलाफ युवा Congress पिछले छह दिन से अनशन पर बैठी है।
ये जो सरकार का रवैया है, चाहे वो युवा हैं, चाहे किसान हैं, चाहे बागवान हैं, चाहे मजदूर हैं, चाहे एम्प्लॉयज़ हैं, सबके प्रति जो है बिल्कुल नकारात्मक रवैया है। और पिछले कई सालों से आप देख रहे हो, पहले ओपोजिशन किसी चीज को लेकर अगर आवाज उठाती थी तो सरकार उस पर कुछ एक्शन करती थी। आप पिछले डेढ़ दो साल से चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट का रवैया है, चाहे स्टेट गवर्नमेंट का रवैया है, वो किसी भी वर्ग के लिए अच्छा नहीं रहा है। लोगों ने इतने धरने प्रदर्शन किए हैं, लोग त्रस्त हैं महँगाई से, लोग त्रस्त हैं बेरोजगारी से, लोग त्रस्त हैं कोरोना से, लोग त्रस्त हैं उनको वैक्सीनेशन नहीं लग पा रही। और हमारे युवा साथी जो पिछले छह दिनों से धरने पे बैठे हैं अपनी मांगे लेके, आप ये देखिए कि पिछले लगभग डेढ़ साल से जब से कोविड काल चल रहा है, मैक्सिमम पढ़ाई जो है ऑनलाइन की जा रही है और जब एग्जाम की बारी इस बारी आई है तो इन्होंने ऑफलाइन एग्जाम जो है स्टूडेंट्स के एग्जाम स्टार्ट कर दिए हैं। अभी तक स्टूडेंट्स को वैक्सीनेशन नहीं लगी है, वैक्सीनेशन की नहीं जा रही, स्टूडेंट्स के जो है एग्जाम शुरू कर दिए हैं। एक तरफ बात कर रहे हैं मास्क लगाइए, डिस्टेंस मेंटेन कीजिए, कोविड से बचिए, दूसरे सरकार के ये हाल देखिए कि ये सरकार जो है खुद हमारी जो युवा पीढ़ी है उसको खतरे में डाल रही है। और मेरी मांग है सरकार से कि जब आपने ऑनलाइन अभी तक सारी पढ़ाई की है तो एग्जाम भी आप ऑनलाइन की लीजिए ना। आप कई स्टेटों में जो लोग हैं वो प्रमोट कर दिए गए, आप या प्रमोट कर दीजिए बच्चों को या ऑनलाइन जो है एग्जाम ले लीजिए। ये क्या रवैया हो गया कि एक तरफ तो स्कूल कॉलेजेस पूरे हिमाचल प्रदेश में बंद हैं और आपने जो फाइनल ईयर के एग्जाम हैं उसमें जो है बच्चों को बुला लिया और उनके एग्जाम लिए जा रहे हैं। इससे ज्यादा घटिया सोच मैं नहीं सोचता कि हो सकती है कोई।